हेलो दोस्तों, मेरा नाम है shivendra jha और आप ये जो फ़ोटो देख रहे हैं ये हैं Shiv Charan Gheeya अंकल जी और उनकी धर्मपत्नी। भारत के उदयपुर राजस्थान से नाता रखने वाले शिवचरण जी फ्रांस के स्ट्रासबर्ग शहर में रहते हैं और अत्यंत बीमार व लाचार स्थिति में हैं। उनको जो बीमारियां हैं इस वजह से वो बेड पे ही रहते हैं और घर के सारे काम करने में बहुत कठिनाइयाँ झेल रहे हैं। उन्होंने गुजारिश की है कि वो अपना जीवन जो है भारत में आके एक वृद्धाश्रम में गुजारें। अंकल जी यूरोप के आर्ट ऑफ़ लिविंग व इसकोंन मंदिर में भी अपनी सेवा दे चुके हैं और अपना दर्द उन्होंने फेसबुक और whatsapp के ज़रिए लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की ताकि वो इंडिया आ सकें और अपना जीवन जो है वृद्धाश्रम में व्यतीत कर सकें। इसी साल 2017 में जनवरी में सुषमा स्वराज जी ने भी उनको यहाँ लाने की कोशिश की थी, पता नहीं किस वजह से वो आ नहीं पाए। उनकी अभी भी यही अपील है कि वो यहाँ पे आएँ और अपना जीवन यहाँ पे गुजार सकें। दोस्तों, काफ़ी लोग मदद कर रहे हैं, उनकी help कर रहे हैं, उनकी बात पहुँचाने की ऑफिशियल्स तक। मैंने भी इसको ट्वीट किया हुआ है और अपने फेसबुक पेज पे भी डाला है ताकि ज़्यादातर लोगों को पता चले और भारत सरकार इस मामले में कोई कदम उठाए और उनके दुख को थोड़ा कम कर सकें हम लोग यहाँ पे लाके। आप आगे उनकी वीडियो देखिए और इसको शेयर करना ना भूलें।
भारतवासियों, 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 मेरी लाज रखो। मेरा प्यारा भारत मेरे से दूर है। मैं यहाँ फ्रांस स्ट्रासबर्ग में पड़ा हूँ, अकेला हूँ, पत्नी के साथ। बेचारी वो भी बीमार, सिर से लगाकर पाँव तक उसको दर्द, पाँव सूजे हुए हैं। इस दुनिया में, यहाँ गोरों की दुनिया में कोई किसी का नहीं है, कोई किसी का नहीं है, कोई किसी का नहीं है। ये बहुत ही स्वार्थी लोग हैं। मनुष्यता मर चुकी है यहाँ पे, मनुष्यता मर चुकी है। मैंने इन लोगों पर भरोसा किया जब अच्छा था मैं, सब साथ थे। बीमार पड़ा कोई आके धीरे धीरे सब चले गए, पता ही नहीं कहाँ गए। बीस बीस साल से जिन लोगों से जान पहचान थी वो भी यहाँ के लोग बड़े बड़े ही स्वार्थी निकले, बड़े ही स्वार्थी निकले। <laughs> मेरे को, मैं आध्यात्मिक हूँ, आध्यात्मिक रहूंगा और भगवान मुझे आते जन्म में भी आध्यात्मिक रखे और जन्म दे तो भारत में ही दे। अगर मैं प्राण छोड़ दूं यहाँ पे तो वो प्राण सीधे भारत जाए। ये प्रार्थना करे मेरे, मेरे भाइयों बहनों, मेरे माँ बाप, मैं आपसे कह नहीं सकता क्या हुआ। 2008 से मेरे ऊपर पहाड़ के ऊपर पहाड़ टूट पड़े, पहाड़ के ऊपर पहाड़ टूट पड़े। दो बार heart का ऑपरेशन, बाईपास सर्जरी, उसके बाद डायबिटीज़, जबकि मैं शाकाहारी हूँ, उल्टी सिल्टी चीज़ें खाता नहीं, इनका खाना खाता नहीं। आज मेरे में इतनी भी शक्ति नहीं है, ना मेरी पत्नी में, कि हम घर का काम भी कुछ कर सके, सामान ला सके। बिल्कुल बिल्कुल बेसहारा पड़े हुए हैं यहाँ, सड़ रहे। उसके बाद मेरे को लिम्फोमा कैंसर हॉजकिन डिजीज हो गई, तो इन लोगों ने मुझे यहाँ पे ओवरडोज ओवरडोज दे के मेरे शरीर को तोड़ डाला। आज चार साल हो गए मैं उठने की कोशिश कर रहा हूँ, शरीर में ताकत नहीं है। भगवान को याद करता रहता हूँ, मेरी मातृभूमि को याद करता रहता हूँ। वो देवताओं की भूमि है, वहाँ सूर्य उदय होता है और यूरोप में सूर्य, पाश्चात्य देशों में सूर्य अस्त हो जाता है। अंधेरा है, घोर अंधेरा है, कलयुग है और कलयुग यहाँ पे चरम सीमा पे है। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, मेरे लिए प्रार्थना करो। मेरे भाई बहनों, मेरे लिए प्रार्थना करो कि मैं जैसे तैसे भी अपने भारत लौट चलूं और कहीं भी मुझे शरण मिल जाए। मेरा भाई रामचरण घिया जो मेरे से आठ साल छोटा है, मेहनत करके मैंने उसे डॉक्टर बनाया, मगर वो पैसे के जाल में अंधेरा हो करके अंधा हो गया है। पैसे में फंस के पैसा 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 ही भगवान हो गया उसके लिए। मेरी बहन को तक उसने दबा रखा है। मेरे माँ बाप के जाने के बाद मेरे से बात तक नहीं करता। मैं अनाथ हूँ, मेरी पत्नी अनाथ है, उसके भी कोई नहीं है। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, मेरी लाज रख लो। भाइयों, मेरी लाज रख लो। भारत माँ, तेरी गोद में मुझे वापस ले ले, ज़िंदा या मुर्दा। तेरा बहुत बहुत धन्यवाद, मैं तेरा बहुत बहुत आभारी हूँ। मैं तो यहाँ सिर्फ़ तेरी सेवा ही करने आया और धर्म का प्रचार ही किया।
पहले रामाकृष्णा मिशन से जुड़ा हुआ था, उसके बाद में मैंने इस्कॉन पे भरोसा किया, वो लोग कोई जवाब नहीं देते। उसके बाद श्री श्री रविशंकर जी के पास बहुत प्रोजेक्ट थे, गाँव में जाके सेवा करी, नव चेतना शिविर चलाए। जब तक दो पाँव पे खड़े थे उन्होंने मुझे अच्छा इस्तेमाल किया, मगर आज मुझे उनकी जरूरत है, मगर कोई सामने पलटते पलट के तक नहीं देखता। और विश्व वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, भाईचारे की बात करते हैं, सेवा की करते हैं, मगर कहाँ है वो सब? बोलने में बड़े अच्छे हैं ये लोग, इनके चक्कर में कभी मत आइएगा। आपसे मेरी हाथ जोड़ के दिल से ये प्रार्थना है, सत्यवादी बने रहो, सेवा भावी बने रहो। कलयुग में भक्ति और सेवा ही हमारा मार्ग है। मेरी लाज आपके हाथ है मेरे भाइयों, मेरे पे दया रखना, मेरे पे दया रखना।